डाइबिटीज के मरीजों को अपनी खानपन का खास ख्याल रखने की जरूरत होती है। इसकी वज़े ये है कि कुछ भी गलत खालेने से ब्लट शुगर अच्चानक से बढ़ सकता है। ये सेहत के लिए नुकसान दायक साबित हो सकता है। खासतोर पर आप सुबह जो कुछ भी खाते पीते हैं उसका सीधा असर आपके ब्लट शुगर लेवल पर पढ़ता है। ऐसे में डायविटीज के मरीजों को सुबह ऐसी किसी भी चीज का सेवन नहीं करना चाहिए जिससे उनका ब्लट शुगर लेवल बढ़ जाए। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ उन चीजों के बारे में जिनने खाली पेट खाने से आप अपने ब्लट शुगर लेवल को काबो में रख सकते हैं। जिनमें पहले नंबर पर है अंकूरित मेथी। द्याविटीज के मरीजों के लिए सुबह खाली पेट अंकूरित मेथी का सेवन फाइदेबन साबित हो सकता है। इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में मौजूद होता है जो ब्लट शुगर को कंट्रोल करने में मदद करता है। साथ ही ये पाचन के लिए भी फाइदेबन हैं जिससे ड्याविटीज के मरीजों में कबच की समस्या दूर हो सकती है। दूसरी चीज है भीगे हुए मेवे। ड्याविटीज के मरीज सुबह खाली पेट भीगे हुए मेवे जैसे की बादम, अक्रोड, किश्मिश और अन्ये ड्राइब फ्रूट्स को रात में पानी में भीगो कर रख दें। अगले दिन सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। इसमें प्रोटीन, फाइबर, मेगडीशियम और एंटी ऑक्सीडेंट गुर्ण पाये जाते हैं जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। इसके सेवन से आपका पाचन भी दुरस्त रहेगा। तीसरी चीज है पापीता, डाइबिटीज रोग्यों को सुबह खाली पेट पापीते का सेवन करने की सलाहत दी जाती है। दर असल इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में मौजूद होता है, जो ब्लड शुगर को नियंतृत करने में मदद करता है। साथ ही ये शुगर स्पाइक को रोखता है, जिससे डाइबिटीज को मैनेज करने में मदद मिलती है। इसके अलावा ये पाचन क्रिया को भी मजबूत बनाता है, जिससे कब्स की समस्या से छुटकारा भी मिल सकता है। चौती चीज है मूंग डाल। डाइबिटीज के मरीजों के लिए मूंग डाल का सेवन करना काफी फाइदेवन माना जाता है। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जिससे ब्लड शुगर लेवल को कम करने में मदद मिलती है। साथ ही ये वजन घटाने में भी मददगार साबित हो सकते हैं। इसके लिए आप सुबह खाली पेट या नाश्ते में मूंग डाल स्प्राउट या चीले का सेवन कर सकते हैं। पांचवी चीज डालचीनी का पानी डालचीनी के पानी का सेवन करने की सलाह दी जाती है। इसके लिए रात को सोने से पहले एक गिलास पानी में एक टुकड़ा दालचीनी भीगो कर रख दें। अगले दिन सुभी खाली पेटेस पानी को पी लें। इसके नियोमिट सेवन से प्लेट शुगर लेवल को कंच्रोल करने में मदद मिल सकती है। दुनिया में ग्यान बहुत है और ग्यानी तो उससे भी जादा। लेकिन काम का ग्यान सिर्फ मैं ही दूंगी। बाइ बाइ दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में।